बस्ति जनपत के एनेस टूटी एट के अगर मौत का हाईवेट कहा जाए तो आच्छर नहीं होना चलिए कर यहां मौतों का ग्राफ आए दिन बढ़ता जा रहा है ऐसा दूटी कोई दिन नहीं होता है जी दिन ग्यानेसनल हाई बेग दो चार जी लिजियों को लिगन मालेटी है मावला बस्ति जनपत के हरी यार खाना छेट के बढ़ाव करा ग्राव का है जहां पर 12 ग्लास की दो बच्चे जो प्रयूश्पतर लेकर वापस प्रशाकेंद को देखने जा रहे हैं कि रॉंग साइट से आर ही एक आनियन क्रिप गर्ना जी भुटरक दोनों च्छात्रों को खुशल देती है फिटेश सिंग्ना वक्षात्र की घटना अस्तल पर ही मौत हो जाती है जबकि यस दूबे को और ट्रल ले जाती समय रास्ते में उसकी मौत हो जाती है परतर दर्फियों में काफी गुस्ता है क्योंकि आयद भी इस तरीके हाथ से यहां होते जा रहे हैं और जिम्मेदारान हैं जो मौन हैं चाहे और एनरज के अलिकारी हो चाहे पुलीस हो कोई भी अपना काम सही डग से अंजाम नहीं देपा रहा है इसी करण आया दिन मौतो का ग्राफ बहरा पेश है जो उल्टा साइड लोगों को चलना पड़ रहा उसके पीछे टूल की ही कमी है काण यहां से किसी ब्यक्ति को अगर अभी महुग हट जाना हो या तहसील जाना हो तो जाहर सी बात है इसी ब्योस्था बनाई गई है कि आदमी को उल्टा बिना चले उस जगह पहुंचने ही सकता तहसील जाना हो तो उसे जाना पड़ेगा तेनुआ यहां से च्किलोमेटर कितने की मौत हुई है दो लोगों को एक को छोट लगी है जो की गंभीर रूप से जो है घायल है और एक आनिस पाट मौत हो गटना कहा हुई है इसको जटना है घटत हुई है बड़ार पिटोल पंप के पास यह बच्चे कहां जा रहे थे यह बच्चा गया था डोहा के पास कि देले से नस भी वहाँ पर अपना सेंटर देख अपर पढ़ने वाला था यह यहीं हर रहिया जो है ब्यार इंटर कालिज का पर इस पार कंडिशन में आया है मृत वस्था में आया हुआ हुआ है दूसरे कंडिशन गंभीर बढ़ी हुई है उसको जिलास पर बश्ति के ल आज दिन में लगबख सवा दो बजे हरिया थाना चेतर के ग्राम बढ़हर कला पेट्रोल पम्प के पास उल्टी दिसा से आ रहे एक गंणा लदे ट्रक ने दो बच्चों को टकर मार का गंभीर रूप से घायल कर दिया जिसकी सूचना पर ततकाल हरिया के पलिस मौके पर पहुंची और दोनों घायलों को तुरंट सेची हरिया ले जाया गया जहां डॉक्टर्स ने चेकिंग के बाद दोनों बच्चों को मृत घोसित कर दिया दोनों मरने वाले बच्चों के नाम हितेश सिंग पुत्र दिनेश सिंग निवासी महिवा कुमर ठाना हरिया और दूसरा यश कुमार दूबे पुत्र शिव शागर दूबे निवासी कुचैला ठाना शेत्र हरिया है इसमें वादी नटवर सिंग निवासी महिवा कुमर की तहरीर पर थाना हरया पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजिकर्थ किया जा रहा है दुर्भटना करने वाले ट्रक जिसका नंबर NL01K1216 है उसे पकड़ लिया गया है और उसे थाना हरया पर लाकर खड़ा किया गया है ट्रक का चालक मौके से भागने में सफल रहा है और इसमें अभियोग पंजिकर्थ करते हुई आवश्यक वैधानिक का एरवाई की जा रही है मौके पर शांती वेवस्था यवंगी आतायात सुचारूरूरू सुचल रहा है किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है